हेलो फ्रेंड, आज के इस सेशन में हम ORTHORHOMBIC POINT GROUP के बारे में डिस्कशन करेंगे दोस्तों। जनरली ORTHORHOMBIC SYSTEM दोस्तों, इसका भी ए बी एंड सी तीनों एक्सिस होते हैं दोस्तों। यहाँ पे दोस्तों A is not equal to B, B is not equal to C, और A is perpendicular to B, B is perpendicular to C and C is perpendicular to A. दोस्तों यहाँ पे तीनों एक्सिस क्या है दोस्तों, mutually perpendicular but unequal in nature. और सिमेट्रिकल एलिमेंट आप यहाँ पे ढूंढना चाहेंगे तो आपको तीन प्लेन ऑफ सिमेट्री मिल जाएगा, तीन आपको axis of symmetry and one centre of symmetry दोस्तों आपको मिल जाएगा दोस्तों। तो क्या है ORTHORHOMBIC SYSTEM? ORTHORHOMBIC SYSTEM दोस्तों A not equal to B, तीनों एक्सिस दोस्तों अनइक्वल, तीनों mutually perpendicular to each other, okay. और प्लेन ऑफ सिमेट्री आप देख सकते हैं तीन, एक्सिस ऑफ सिमेट्री तीन and one centre of symmetry आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों इसका पॉइंट ग्रुप के बारे में डिस्कशन करते हैं। तो ORTHORHOMBIC SYSTEM में जो पॉइंट ग्रुप आपको देखने को मिलेगा, तीन पॉइंट ग्रुप है दोस्तों ORTHORHOMBIC SYSTEM में। पहला तो टू टू टू, दूसरा दोस्तों हमारा एम एम टू एंड तीसरा जो है वो two by M, two by M, two by M. दोस्तों यहाँ पे आप थोड़ा ट्रिक याद रख लीजिएगा। यहाँ पे जो तीनों पॉइंट ग्रुप आपको देखने को मिल रहा है दोस्तों, दोस्तों यहाँ पे क्या है टू टू टू, इसको आप ए कर सकते हैं, बी कर सकते हैं, सी, और ये ए बी सी कुछ भी आप कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे जो ए होता है, बी होता है, सी होता है दोस्तों, ओके। तो ये मतलब कि टू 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 दोस्तों, ये थर्ड वाला पार्ट सी एक्सिस को इंडिकेट करता है दोस्तों, ये सेकंड वाला पार्ट दोस्तों बी एक्सिस को इंडिकेट करता है, और ये फर्स्ट वाला पार्ट दोस्तों आपका ए, ए एक्सिस को इंडिकेट करता है दोस्तों। हाँ, आप एक्स वाई जेड भी कह सकते हैं। जो आपको बताया दोस्तों two by M, suppose two by M, ये वाला पॉइंट ग्रुप को टू बाई एम दोस्तों। यहाँ पे जो थर्ड वाला है, ये वाला है दोस्तों, ये सी एक्सिस को इंडिकेट करेगा, ये दोस्तों आपका बी एक्सिस को इंडिकेट करेगा, और ये दोस्तों आपका क्या है, ए एक्सिस को इंडिकेट करेगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों यही शॉर्टकट है, मतलब कि अगर कहीं पे भी टू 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 दिया गया है, ये दोस्तों ए एक्सिस में टू फोल्ड, बी एक्सिस में टू फोल्ड, सी एक्सिस में टू फोल्ड। अगर two by suppose M M two, मतलब कि ए एक्सिस एक मिरर प्लेन है, बी एक्सिस भी एक यहाँ पे मिरर प्लेन है, सी एक्सिस दोस्तों यहाँ पे टू फोल्ड सिमेट्री है। और दोस्तों two by M, two by M मतलब कि टू मतलब कि ए एक्सिस मतलब कि यहाँ पे टू फोल्ड है, उसको परपेंडिकुलरली एक मिरर प्लेन है दोस्तों। यहाँ पे बी एक्सिस एक टू फोल्ड है, लेकिन यहाँ पे दोस्तों उसको परपेंडिकुलरली एक मिरर प्लेन है, और यहाँ पे सी एक्सिस भी एक मतलब कि टू फोल्ड है, और एक दोस्तों सी एक्सिस को एक मिरर प्लेन कट कर रहा है। तो चलिए दोस्तों हम इससे जानने की कोशिश करते हैं टू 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 फिगर को कैसे ड्रॉ करेंगे। दोस्तों यहाँ पे आपका ए का काम होगा, यहाँ पे बी का काम, यहाँ पे आपका सी का काम। तो पहले हम सी का ही काम यहाँ पे करते हैं दोस्तों।
सी में दोस्तों टू दिया गया है। तो ये है सी सी में टू दिया है मतलब टू फोल्ड आप यहाँ पे नोटेशन दे देंगे। ओके ये सी का काम खत्म हो गया। अब दोस्तों किसका काम करेंगे दोस्तों? अभी हम करेंगे बी का काम। ओके तो बी का काम क्या है दोस्तों? यही है हमारा बी ये है हमारा बी एक्सिस ओके दोनों ही अनइक्वल टू ईच अदर तो दोस्तों एक को बाहर कर दिया। ये दोस्तों हमारा बी बी में क्या है दोस्तों? टू दिया गया। तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों? टू फोल्ड ड्रॉ करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों? टू फोल्ड ड्रॉ करना पड़ेगा। ओके और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ए का काम करना पड़ेगा, ये वाला काम। ओके तो चलिए दोस्तों ए का काम करते हैं। ये हमारा ए एक्सिस है। ए एक्सिस में भी टू लगा हुआ है तो एक्सिस में आपको टू फोल्ड देना है। ओके तो टू फोल्ड आप, आपको दे देना, बस काम खत्म हो गया आपका। ओके तो यहाँ पे नोटेशन देना है दोस्तों, यहाँ पे एक पॉइंट होगा तो बी एक्सिस के टू फोल्ड के कारण यहाँ पे ऐसा बन जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे जो ए एक्सिस है इसके टू फोल्ड के कारण ये वाला ये वाला जो पॉइंट यहाँ पे जो आएगा दोस्तों कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा। ओके और ये वाला जो पॉइंट आप देख रहे हो, ये वाला जो पॉइंट जो कि दोस्तों ऐसे था, ओके ये वाला पॉइंट यहाँ पे कैसे दिखेगा दोस्तों, जस्ट इमेजिन करिए ऐसे दिखेगा दोस्तों। ओके तो यही है हमारा क्या, टू टू टू। ओके ये ये क्या है दोस्तों, टू टू टू। तो यहाँ पे जो पॉइंट है, फिर से मैं बताने की कोशिश करता हूँ, ये पॉइंट यहाँ पे कैसा होएगा, यहाँ पे दोस्तों आपको ऐसा दिखेगा। और इस फील्ड में दोस्तों, इस फील्ड में कैसा आएगा, टू फोल्ड यहाँ पे भी है, टू फोल्ड के कारण यहाँ पे दोस्तों आपको ऐसा देखने को मिलेगा। और टू फोल्ड के कारण ये वाला जो टू फोल्ड आप देख रहे हैं यहाँ पे जब आएगा तो कैसा दिखेगा दोस्तों, ऐसा दिखेगा। बस हो गया ये टू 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 का काम दोस्तों। ऐसा ही मतलब कि यहाँ पे ए एक्सिस को ड्रॉ करना है, ये बी एक्सिस को ड्रॉ करेंगे, सी एक्सिस को ड्रॉ करेंगे, बस कुछ नहीं दोस्तों। यहाँ पे ये वाला फिगर को ड्रॉ करते हैं, यहाँ पे सी एक्सिस का काम पहले खत्म करते हैं दोस्तों। ये हमारा सी एक्सिस है, ये हमारा क्या है दोस्तों, सी एक्सिस है। सी एक्सिस दोस्तों टू फोल्ड, सेंटर में आप यहाँ पे टू फोल्ड दे दीजिए, बस काम हो गया खत्म। ओके उसके बाद दोस्तों ए, उसके बाद बी एक्सिस और ए एक्सिस को ड्रॉ करना है। लेकिन आप देखिए यहाँ पे ए एक्सिस एक मिरर प्लेन है, बी एक्सिस भी एक मिरर प्लेन है, तो यहाँ पे आप मिरर प्लेन ड्रॉ कर सकते हैं। ये हमारा एक मिरर प्लेन हो गया, ओके, ये हमारा बी का मिरर प्लेन हो गया। तो दूसरा मिरर प्लेन दोस्तों ये देखिए, ये हमारा ए का मिरर प्लेन हो गया। तो यहाँ पे आप जब पॉइंट लेंगे दोस्तों मिरर प्लेन के हिसाब से दोस्तों, मिरर प्लेन को यहाँ पे जो पॉइंट दोस्तों मिरर प्लेन के कारण दोस्तों यहाँ पे भी जैसा मिरर प्लेन यहाँ पे भी ऐसा ही मतलब पॉइंट आएगा दोस्तों। यहाँ पे देखिए ऐसा ही पॉइंट मिरर प्लेन के कारण, यहाँ पे देखिए ऐसा ही पॉइंट, यहाँ पे ऐसा ही पॉइंट, आपको सेम पॉइंट देखने को मिलेगा दोस्तों। ये two two two, two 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 में कैसा होता है ये दोस्तों ऐसा फिगर होता था, लेकिन यहाँ पे मिरर प्लेन के कारण ये दोस्तों आपका मतलब कि ए मिरर प्लेन, ये आपका दोस्तों बी सॉरी ये आपका ए मिरर प्लेन, ये आपका बी मिरर प्लेन। ओके तो ये आपका सी फोर सी एक्सिस जो कि टू फोल्ड है। उसके बाद दोस्तों two by M, two by M, two by M. तो पहले आपको यहाँ पे सी एक्सिस को ड्रॉ करना पड़ेगा दोस्तों, पहले ड्रॉ कर लीजिए सी एक्सिस। ओके, ये आपका सी एक्सिस है। जब दोस्तों सी एक्सिस मिरर प्लेन होता है, ये एक ट्रिक याद रख लीजिएगा, जब सी एक्सिस मिरर प्लेन होता है, सी एक्सिस को एक मिरर प्लेन परपेंडिकुलरली कट कर रहा होता है, तो दोस्तों यहाँ पे क्या लगेगा, C line, C axis will be पूरा सॉलिड फॉर्म में आपको देखने को मिलेगा। सी दोस्तों अभी सॉलिड हो जाएगा, सॉलिड ऐसे। ओके, जब सी एक्सिस, ये वाला एक्सिस जब इसके एक मिरर प्लेन कट कर रहा है तो क्या होगा दोस्तों, तो टोटल सर्कल दोस्तों पहले डॉटेड कर रहा था, यहाँ पे देखिए डॉटेड था, यहाँ पे देखिए डॉटेड था, लेकिन यहाँ पे दोस्तों क्या होगा, पूरा सॉलिड लाइन बन जाएगा। और दोस्तों टू फोल्ड है तो टू फोल्ड का यहाँ पे आप दे सकते हैं ऐसा। उसके बाद दोस्तों ए एक्सिस ड्रॉ करना है। ए एक्सिस कौन सा है दोस्तों, ये आपका ए एक्सिस है। ओके, ए एक्सिस है दोस्तों, ये हमारा ए एक्सिस को देखिए दोस्तों, ये ए एक्सिस, ए एक्सिस को परपेंडिकुलरली मिरर प्लेन गया हुआ है, तो ए एक्सिस को परपेंडिकुलर ये वाला मिरर प्लेन जो कि हमारा बी एक्सिस है। ओके, बी एक्सिस, तो ए एक्सिस को ड्रॉ करना है दोस्तों, ये टू फोल्ड हो गया। और ए एक्सिस को परपेंडिकुलरली एक मिरर प्लेन, ए एक्सिस को परपेंडिकुलरली एक मिरर प्लेन है दोस्तों, ये बन गया। और आपको ये बी एक्सिस, बी एक्सिस में क्या है दोस्तों, टू फोल्ड है। बी एक्सिस में क्या है दोस्तों, टू फोल्ड है, आप टू फोल्ड दे दीजिए। और दोस्तों बी एक्सिस को भी परपेंडिकुलरली एक मिरर प्लेन गया हुआ है, तो बी एक्सिस को परपेंडिकुलर कौन है, ए एक्सिस ही है। तो ये दोस्तों आपका दो मिरर प्लेन बन गया है। यहाँ पे दोस्तों दो मिरर प्लेन बनने के कारण यहाँ पे जो पॉइंट आएगा दोस्तों, यहाँ पे जो आएगा दोस्तों, यहाँ पे वही आएगा, यहाँ पे भी जो आएगा दोस्तों, यहाँ पे सेम दोस्तों पॉइंट। लेकिन दोस्तों जब भी कभी आप सी एक्सिस में एक परपेंडिकुलरली मिरर प्लेन कट कर रहा है तो दोस्तों वहां पे जो नोटेशन होगा ऐसे ऐसे यहाँ पे बन जाएगा दोस्तों। ओके, सी एक्सिस में कहीं पे भी अगर मिरर प्लेन, मतलब कि देखिए ये हमारा सी एक्सिस, ये हमारा ए एक्सिस, ये हमारा बी एक्सिस, अगर मिरर प्लेन दोस्तों सी एक्सिस में होगा, सपोज ये, ये, ये आपका दोस्तों क्या है, सी एक्सिस है। सी एक्सिस में अगर आपका एक मिरर प्लेन यहाँ पे बन रहा है तो दोस्तों यहाँ पे भी एक इमेज तैयार होगा, यहाँ पे भी एक इमेज, तो दोस्तों इसके कारण यहाँ पे दो दो इमेज आपको यहाँ पे बनाने होंगे। ओके, तो यही है दोस्तों two by M, two by M, two by M. तो चलिए दोस्तों यहाँ पे फिर से देखते हैं, यहाँ पे two two two, two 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 का कारण क्या है दोस्तों, आपको बताने की कोशिश करूंगा। यहाँ पे रोहोम्बिक डाइस्पेनोइड इसको बोलते हैं। ओके दोस्तों टू एक्सिस क्या है कि फर्स्ट वाला टू एक्सिस आपका ए, सेकेंड है B and third one is C. तो पहले आपको यहाँ पे सी का काम करना होगा, ये देखिए सी का टू फोल्ड, ले उसके बाद दोस्तों बी का काम करना होगा, then उसके बाद दोस्तों ए का काम करना होगा। ओके, आप इंटरचेंज भी कर सकते हैं, ये एक्सिस हो सकता है, ये बी एक्सिस हो सकता है। ओके, ये आप, आप ले जाइए बी एक्सिस, ये आपका ए एक्सिस। तो यहाँ पे टू फोल्ड दे दीजिए, यहाँ पे टू फोल्ड आपका हो गया। तो यहाँ पे जो पॉइंट होगा दोस्तों इसको यहाँ पे ऐसे करेंगे, यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो पॉइंट होगा यहाँ पे ऐसे करेंगे। ओके, इसको हम रोहम्बिक डाइस्पेनोइड बोलते हैं। एम एम टू क्या है दोस्तों, एम एम टू ये दोस्तों आपका सी एक्सिस है। पहले आप सी एक्सिस ड्रॉ कर लीजिए, सी एक्सिस आपका ये है दोस्तों, ये आप पहले ड्रॉ कर लीजिए।
एम एम टू दोस्तों सी एक्सिस दोस्तों क्या है, ये है सी एक्सिस, सी एक्सिस में एक टू फोल्ड दे दीजिए। ओके, उसके बाद एम जो कि ए एक्सिस है आपका, ए एक्सिस ये है, ए एक्सिस ड्रॉ कर लीजिए। ए एक्सिस में यहाँ पे जब पॉइंट देंगे तो यहाँ पे भी ऐसा ही पॉइंट आएगा। उसके बाद दोस्तों बी एक्सिस भी मिरर प्लेन, ये आपका बी, बी एक्सिस, तो यहाँ पे अगर मिरर प्लेन हो जाएगा तो ये पॉइंट दोस्तों यहाँ पे भी आएगा, ये पॉइंट दोस्तों यहाँ पे भी आएगा। तो यहाँ पे आप रख लीजिए ऐसा ऐसा बस। देखिए दोस्तों यहाँ पे इस फिगर को देखिए, ओके, इस फिगर का दोस्तों मिरर प्लेन ये है, इस मतलब कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मतलब कि इस फिगर का मिरर प्लेन इस तरफ होगा, इस तरफ का मिरर प्लेन उस दूसरे तरफ होगा दोस्तों। ओके, तो यहाँ का मिरर प्लेन इस तरफ आप कर लीजिए। तो इसको हम रोहम्बिक पिरामिड, पिरामिड भी बोलते हैं। देखिए नीचे वाला रोहम्बिक है, लेकिन जब दोस्तों रोहम्बिक डाई पिरामिड होगा दोस्तों, एक सी एक्सिस में भी एक मिरर प्लेन आ जाएगा दोस्तों, ऊपर भी ऐसा ही, ऊपर भी दोस्तों आपको ऐसा, मतलब कि जैसा फिगर था दोस्तों नीचे भी वो बनेगा। यहाँ पे अगर मिरर प्लेन हो जाएगा, इसका मतलब टोटल ये फेस दोस्तों नीचे भी रिपीट करेगा। यहाँ पे देख सकते हैं ये ऊपर जैसा है नीचे भी तो ऐसा ही है। ओके, तो दोस्तों यहाँ पे जो फिगर आएगा आप two by M, two by M, two by M, तो कैसे बनेगा दोस्तों, ये सी एक्सिस को पहले आप ड्रॉ कर लीजिए। ये हमारा सी एक्सिस है जो कि दोस्तों टू फोल्ड है, बट सी एक्सिस के एक वर्टिकल मिरर प्लेन भी है, तो मिरर प्लेन के कारण यहाँ पे दोस्तों पूरा टोटली सॉलिड लाइन आएगा। जब भी दोस्तों सी एक्सिस को एक मिरर प्लेन कट कर रहा है तो C axis will be totally solid line में आएगा। उसके बाद दोस्तों हमारा ए एक्सिस ड्रॉ कर लेते हैं। यह हमारा क्या है दोस्तों, ए एक्सिस है। ओके, यह हमारा ए एक्सिस जो कि यह हमारा ए का काम कर रहा है, ए में टू फोल्ड दिया गया है दोस्तों, ये टू फोल्ड दे दीजिए, यहाँ पे आपने टू फोल्ड दे दिया। ओके, उसके बाद दोस्तों ए एक्सिस को एक मिरर प्लेन कट कर रहा है, A axis two by M है ना, तो मिरर प्लेन कट कर रहा है, तो मिरर प्लेन दोस्तों यहाँ पे आप दे दिया। ये, ये जो एक्सिस है ये दोस्तों B axis, okay B axis, क्योंकि ए और बी म्यूचुअली परपेंडिकुलर, अगर ए के म्यूचुअली परपेंडिकुलर एक मिरर प्लेन है तो वही बी एक्सिस ही है ना। तो दोस्तों ये बी एक्सिस पे आपने एक मिरर प्लेन ड्रॉ कर लिया। तो अगर यहाँ से भी नोटेशन देना चाहेंगे तो दे सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे अगर नोटेशन देंगे तो यहाँ पे ऐसा ही रिपीट आएगा दोस्तों। ओके, लेकिन सी एक्सिस के कारण यहाँ पे दोस्तों आपको ऐसा ऐसा ड्रॉ करना पड़ेगा। और दोस्तों ए एक्सिस का काम हो गया, A axis two fold, okay, A axis दोस्तों टू फोल्ड, ए एक्सिस दोस्तों यहाँ पे टू फोल्ड और उसके साथ दोस्तों एक मिरर प्लेन है। ये देखिए दोस्तों mirror plane, okay mirror plane. तो यहाँ पे जब पॉइंट देंगे आप ऐसा आएगा दोस्तों। और दोस्तों टू फोल्ड के कारण यहाँ पे जो पॉइंट आप दे रहे हो दोस्तों ऐसा आएगा, यहाँ पे जो पॉइंट दे रहे हो दोस्तों ऐसा आएगा। लेकिन आपको भी पता होगा दोस्तों बी एक्सिस भी टू फोल्ड है, बी एक्सिस को भी टू फोल्ड ड्रॉ करना है दोस्तों। और बी एक्सिस को परपेंडिकुलर एक मिरर प्लेन है, तो बी एक्सिस को परपेंडिकुलरली एक मिरर प्लेन आप ड्रॉ कर सकते हो। ओके, तो दोस्तों बी एक्सिस को परपेंडिकुलरली आप मिरर प्लेन ड्रॉ कर सकते हो। दोस्तों ये इमेज दोस्तों ऊपर में जैसा होगा नीचे में अलग होगा, लेकिन सी एक्सिस के कारण सी एक्सिस सॉलिड लाइन है तो इसके कारण जो इमेज फॉर्मेशन होगा दोस्तों यहाँ पे ऐसा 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 होगा दोस्तों। ओके, कुछ नहीं दोस्तों, बीच में आपको एक सेंटर दिया जाएगा ऐसा, बस ऐसा। ओके, तो ये आपका एक मिरर प्लेन आ जाएगा। इस मिरर प्लेन के कारण यहाँ पे भी दोस्तों आपका मतलब कि ए एक्सिस या हमारा बी एक्सिस, ये देखिए दोस्तों, ये ये और ये और ये ऐसा बन जाएगा। क्योंकि यहाँ पे जो आप इमेज दिया, ये एक पे, यहाँ पे यहाँ पे जो आप इमेज दे रहे हैं दोस्तों, नीचे भी तो वही चार इमेज आएगा ना, नीचे भी तो वही चार इमेज आएगा ना। तो इसको हम जब ऊपर में एक इमेज है, नीचे में एक इमेज है, तो इसको हम कैसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं दोस्तों। ओके, तो यही है two by M, two by M, two by M का डायग्राम, जिसको हम रोहम्बिक डाई पिरामिड भी बोलते हैं दोस्तों। Two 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 rhombic disphenoid, M M two rhombic pyramid और two by M, two by M, two by M rhombic dipyramid. तो यहाँ पे दोस्तों इसको सी का काम करते हैं, इसको हम ए बी का काम करते हैं, इसको हम ए का काम करते हैं दोस्तों। ओके, तीन एक्सिस ए बी सी हम यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, इसी की स्टाइल पे भी आपको करना पड़ेगा दोस्तों। ओके, आज के लिए इतना ही, thank you.